Archana's Veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। त्योहार का मौसम आ चुका है तो चलिए आज हम बनाते हैं gajarkibarfi. ये बर्फी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है, सभी इसे बहुत पसंद करते हैं और इसे हम कई दिनों तक रख सकते हैं, खराब नहीं होती है। तो चलिए हम स्वादिष्ट gajarkibarfi बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने डार्क कलर की गाजर ली हुई है। सर्दियों के मौसम में ये गाजर आनी शुरू हो जाती है, गाजर बहुत ही मीठी होती है। तो इसे हमने अच्छी तरह से धो लिया है और इसको हम धोकर छीलने के बाद में बारीक वाली कसनी से कस लेंगे। तो इसे एकदम बारीक वाली कसनी से हमने कस लिया है। अब एक कटोरी हम लेंगे, उस कटोरी का नाप से ही बर्फी हमें बनानी है। तो ये देखिए कितना बारीक हमने कस लिया है और ये कटोरी से हमने नाप लिया है, बराबर तीन कटोरी लेंगे इसमें से, क्योंकि इसी कटोरी से हमें शक्कर और दूध का नाप लेना है। तो जो भी आप नाप लें इसी तरह से लेना है। अब एक पैन में हम एक टेबलस्पून घी डालेंगे। घी हमें बस एक, एक टेबल स्पून से ही हम अच्छी स्वादिष्ट gajarkibarfi बना लेंगे, ज़्यादा घी की आवश्यकता नहीं है। अब इसके अंदर तीन कटोरी गाजर कसा हुआ हम इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से हम मीडियम आंच पर हिलाते हुए भूनेंगे। कुछ ही देर में अच्छी खुशबू आना शुरू हो जाती है और थोड़ा-थोड़ा कलर और भी ज़्यादा डार्क होने लगता है। अब इस समय हमें जिस कटोरी से हमने नाप लिया था गाजर का, उसी कटोरी से हम तीन कटोरी बराबर फुल फैट मिल्क इसमें मिला देंगे। पहले हमने एक कटोरी डाला, इसको थोड़ा हिलाया। अब बाकी की दो कटोरी दूध हम इसमें मिला लेंगे। दूध डालने के बाद में हमें गाजरों को और भी अच्छी तरह से पकाना है और कुछ देर हम हिलाएँगे। उबाल आने के बाद कभी-कभी ये उबल के बाहर भी गिर जाता है, इस बात का ध्यान रखना है। जब ये थोड़ा गाढ़ा हो जाए तो इसको हमें ढक्कन लगा देना है और ढक्कन थोड़ी देर तक एक साइड से खोल के रखना है ताकि ये उबल के बाहर ना गिरे। तो हम इसको कुछ देर के लिए ढक्कन लगा देंगे और थोड़ी देर के बाद में जब ये अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाएगा थोड़ा, तब हम इसको ढक्कन लगा देंगे, फिर ये नहीं गिरेगा। और आँच को हमने मीडियम ही रखा हुआ है। अब हम ड्राई फ्रूट्स लेंगे। तो हमने बादाम आधी कटोरी ले ली है। इस बादाम का हमें मिक्सी में पाउडर बनाना है। इलायची ले ली है और बादाम के साथ साथ हमने काजू भी ले लिया है। यदि आपको किशमिश पसंद है, पिस्ता पसंद है, आप वो भी डाल सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से। अब हमने देखा कि ये धीरे धीरे गाजर पकने लगे हैं। हाथ से दबा के देखेंगे गाजर गल चुके हैं। तो अब हम, हमें इसको गाढ़ा करना है और भी ज़्यादा। अब हम इसमें हमने जो बादाम का पाउडर बनाया था, बादाम हमने मिक्सी में जो पीस के रखे थे वो इसमें हम डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से चलाएँगे। अब हमें इस चाशनी तैयार करनी है। तो चाशनी हमें कोई तार की तैयार नहीं करनी है। जितना हमने गाजर का कस लिया था और उसी कटोरी से हम एक कटोरी नाप के शक्कर लेंगे और शक्कर डूबे उतना पानी डालेंगे और शक्कर जब अच्छी तरह से गल जाए मतलब शक्कर पूरी तरह से गल जानी चाहिए, और तब हम चाशनी को उसमें मिलाएँगे गाजरों में। तो हम चेक करेंगे पहले गाढ़ा हुआ है या नहीं। अच्छी तरह से इसको गाढ़ा होने देंगे और ये जब अच्छी तरह से गाढ़ा हो जाएगा तो गरम-गरम चाशनी को हम इसके ऊपर डाल देंगे। और चाशनी डालने के बाद में इसका कलर और भी ज़्यादा डार्क हो जाता है। अब हमें अच्छी तरह से इसको जब तक ये कढ़ाई छोड़ ना दे तब तक हमें इसको अच्छी तरह से पकाना है। ध्यान रखना है ये जले ना बस। अब इसमें एक चम्मच इलायची का पाउडर डाल दिया है हमने। इलायची पाउडर डालने के बाद में हम इसको अच्छी तरह से हिला लेंगे और देखिए कितना गाढ़ा भी हो चुका है ये। और चेक करेंगे, कढ़ाई छोड़ रहा है और घी भी अलग हो रहा है। और इस तरह से हम चेक करेंगे गोला बन रहा है। तो अब हम इसे जमाएंगे। जब ये अच्छी तरह से कढ़ाई छोड़ने लगे और बर्फी जमने जैसा लगने लगे तब हम इसे जमाएंगे। तो ट्रे में हमने थोड़ा सा घी लगा दिया है नीचे, कोई भी चिकनाई लगा सकते हैं, घी तो ज़्यादा अच्छा है। और इसके अंदर हमने इसको जमा दिया और ऊपर से पिस्ता और काजू लगा दिए हैं। अपनी पसंद के अनुसार आप ऊपर कोई भी ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं और इसको अच्छी तरह से दबाकर जमा देंगे इसमें। और बराबर नाप के अपनी इच्छा अनुसार कोई भी नाप के बर्फी के आकार में इसे कट कर लेंगे और कुछ देर रखेंगे, यानी एक घंटा तक मैंने रखा था और एक घंटे के बाद में इसको हम निकाल लेंगे धीरे से। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बनी है, देखिए कितनी अच्छी बर्फी बन के तैयार हो गई है, है ना, कितनी अच्छी डिश। तो इस दिवाली आप इसे ज़रूर बनाइए, बहुत ही पसंद करेंगे सब लोग इसे। और इसको कम आप कई दिनों तक खा सकते हैं, ये ख़राब बिल्कुल भी नहीं होगी। सबसे बड़ी खासियत इसकी यही है। और इसे आप ज़रूर इस बार बनाइए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। मिलते हैं मेरे अगले वीडियो में, तब तक अपना खूब खूब ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Thank you.